स्वागत है, आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki. अब बात बिग बॉस विजेता, यूट्यूबर, ब्लॉगर, मशहूर सोशल मीडिया हस्ती एल्विश यादव की। एल्विश यादव को लेकर के हुआ ताजा विवाद और यह विवाद है सांपों का। आरोप लगा है कि सांपों के जहर का कारोबार करते हैं एल्विश यादव। उन पर एक एफआईआर भी दर्ज हुई है और कांग्रेस पार्टी को मौका मिला है बीजेपी पर इल्जाम लगाने का। एल्विश यादव पर आरोप लगने के बाद उनका एक पुराना वीडियो भी वायरल हो रहा है। इस वीडियो में एल्विश यादव सांपों के साथ दिखते हैं। यह वीडियो एल्विश यादव ने अपने इंस्टाग्राम अकाउंट पर बहुत पहले शेयर किया था, यह हम आपको बता दें, ये आज का नहीं है। लेकिन उन पर आरोप यह लग रहा है कि कि वो सांपों के जहर के कारोबार में शामिल हैं, rave party में वेनम जहर सप्लाई करते हैं। दरअसल नोएडा की एक rave party पर रेड पड़ी और 5 लोग गिरफ्तार हुए। उनके पास सांप थे और सांपों का जहर था। पुलिस ने पूछताछ की तो यह ऐसा बताया जा रहा है कि उन आरोपियों ने एल्विश यादव का नाम लिया है। सुबह से अफवाहें चल रही थी, खबर आ रही थी कि एल्विश यादव गिरफ्तार हो गए हैं, लेकिन अब से थोड़ी देर पहले खुद एल्विश यादव ने एक वीडियो जारी किया, अपने ऊपर लगे सारे इल्जामों को गलत बताया और गिरफ्तारी की खबरों पर भरोसा ना करने के लिए कहा।
मैं सुबह उठा, मैंने देखा कि कैसे कैसे न्यूज़ फैल रही है मेरे खिलाफ, ऑल ओवर मीडिया में ये चीज़ हो रखी है, एल्विश यादव अरेस्ट हो गए, एल्विश यादव नशीले पदार्थ के साथ साथ ऐसे ऐसे पकड़े गए। ये सारी चीज़ें जो मेरे खिलाफ फैल रही हैं, जितने भी आरोप मेरे ऊपर लगे हैं भाई, सारे बेबुनियाद हैं, सारे फेक हैं, एक परसेंट भी इनमें सच्चाई नहीं है। मैं पूरा सहयोग करने के लिए तैयार हूँ यूपी पुलिस के साथ और मैं रिक्वेस्ट करूँगा यूपी पुलिस को, पूरे प्रशासन को, माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी को कि मेरी एक परसेंट भी, ज़ीरो पॉइंट वन परसेंट भी अगर इस चीज़ में इन्वॉल्वमेंट मिल जाती है, मैं सारी जिम्मेदारी लेने को तैयार हूँ। और मीडिया से रिक्वेस्ट है, कृपा करके जब तक आपके पास ठोस सबूत ना हो जाए elvish yadav arrested जो सारी चीज़ें आप लिख रहे हो, प्लीज़ मेरा नाम ख़राब ना करें। और ये जितने भी इल्ज़ाम लगे इनसे मेरा कोई लेना देना नहीं है, दूर दूर तक सौ मील तक मेरा कोई लेना देना नहीं। अगर ये प्रूव होते हैं तो मैं उसकी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूँ।
ये एल्विश यादव जब बिग बॉस जीत करके आए थे तब हरियाणा के मुख्यमंत्री manohar lal khattar ने इनका सम्मान किया था। और आज कांग्रेस पार्टी ये पूछ रही है कि जो व्यक्ति नशे के कारोबार में उसका नाम आ रहा है तो ये कांग्रेस, ये भारतीय जनता पार्टी को बताना चाहिए कि आखिर उसके ऐसे लोगों के साथ संबंध क्यों है। फिर चाहे वो manohar lal khattar हो, वो तो कह रहे हैं कि स्मृति ईरानी जी के साथ भी उन्होंने तस्वीर डाल, डाली हुई है, तो बीजेपी के बड़े-बड़े नेता आखिर एल्विश यादव के साथ क्यों तस्वीर खिंचाते हैं?
वो तो आप खट्टर जी से पूछिए कि जो जहर का व्यापार करते हैं, सांपों का व्यापार करते हैं, वो उनको इतने प्रिय क्यों हैं? और भी लोगों के साथ फोटो है उनकी, हमारी वो मंत्री महोदया हैं स्मृति ईरानी, उनके साथ भी फोटो सोशल मीडिया पे बड़ी वायरल हुई थी। इन्हीं लोगों से पूछिए ना कि जो सांपों का व्यापार करते हैं वो आपको इतने पसंद क्यों आते हैं, पूछिए इनसे, मुझे भी बताइए क्या जवाब देते हैं।
देखिए, इसमें जो मामला कानूनी मामला है उस पर तो जब पुलिस कोई सबूत सामने रखेगी एल्विश यादव का इसमें कोई रोल है या नहीं है, ये तो तब साफ होगा। लेकिन जो इस पर राजनीति हो रही है हम उस पर बात कर सकते हैं। एल्विश यादव जो पर्सनैलिटी है, पहले तो ये कुछ, ये कुछ भी बोलते हैं, किसी के लिए भी बोलते हैं, इन पर बहुत आरोप लगते हैं कि इनकी भाषा को, इनकी भाषा को लेकर के, लेकिन ठीक है वो उस आदमी के लाखों फॉलोअर हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इसीलिए भारतीय जनता पार्टी के जो मुख्यमंत्री थे हरियाणा खट्टर साहब, उन्होंने इनका सम्मान भी किया था। अब इस मामले में नाम आ गया तो कांग्रेस पार्टी को मौका मिला घेरने का।
नहीं, निश्चित तौर पर मौका मिलेगा। एल्विश यादव एक चूंकि हरियाणवी है और जो बोलने का अंदाज है हरियाणा के लोगों का वही है, उस पर सोशल मीडिया पर, यूट्यूब पर, इंस्टाग्राम पर और एक्स पर बहुत बड़ी फैन फॉलोइंग है। मतलब करीब करीब मुझे लगता है कि करोड़ों लोग हैं जो फॉलोअर हैं। अब ऐसे में जब कोई व्यक्ति बिग बॉस में जाता है और जीत कर आ जाता है, उस राज्य के लिए गर्व जैसा होता है।
हम्म
हम आप भले उसको कहें कि बिग बॉस का विजेता है, लेकिन एक बहुत बड़ा एक कहें कि वर्ग होता है जो उनके साथ अपने आप को जोड़ता है नौजवान के तौर पर। manohar lal khattar ने वही किया जो शायद कोई भी मुख्यमंत्री करता। जैसे आप खेल में कोई जीत कर आता है, कोई Miss India, Miss Universe, Mister India, Mister Universe बने, उसको लेकर करता है, वही काम manohar lal khattar ने किया। लेकिन अगर सांपों के जहर के कारोबार में, अगर रेव पार्टीज में इस तरह का कोई भी ड्रग सप्लाई करने में एल्विश यादव का नाम आता है तो इसकी जांच नोएडा पुलिस ने एफआईआर कर ली, खट्टर जी को भी करनी चाहिए, हरियाणा सरकार को भी इसकी जांच करानी चाहिए।
ठीक
और एल्विश यादव जो खुद कह रहा है कि अगर मेरा कोई भी लेना देना है तो फिर मैं पूरी जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार हूं, तो वो क्या, तब तो फिर कानून अपना काम करेगा।
नहीं, अभी इनका तो मैं पिन ट्वीट देख रहा था, ये तो खुलकर कहते हैं मैं हिंदुओं की बात करूंगा, तो ठीक है, वो आदमी भी ये कह रहा है, बीजेपी को भी सूट करता है, तो आपने उन, आपने उनके उनका सम्मान कर लिया, उनके साथ आपने तस्वीर भी खिंचवा ली, सारी बातें हैं ये। लेकिन केवल कांग्रेस पार्टी बोल रही है ऐसा नहीं है। ये जो सारा मामला खड़ा हुआ है ये मेनका गांधी के जो का जो का जो एनजीओ है उस उनके लोगों ने शिकायत करी, तब ये लोग पकड़े गए थे जो जहर का कारोबार कर रहे थे सांपों के। अब मेनका अब मेनका गांधी ने भी कहा कि ये फरार चल रहा है एल्विश यादव। एल्विश यादव ऐसे लोग, ऐसे सांपों के साथ तो पहले भी दिखाई दिया है। एल्विश यादव ने उनको भी जवाब दे दिया कि ऐसे ही टिकट मिलेगा क्या लोकसभा का आपको, मुझ पर आरोप लगा करके।
देखिए, एक तो राजनीति जिस स्तर पे हो रही है वो भी थोड़ा सा अजीब बात है कि एक यूट्यूबर या फिर एक जो है सोशल मीडिया में पॉपुलर व्यक्ति जो है वो उसको लेकर राजनीति की जा रही है। एनीवे, पर ये बात सही है। देखिए, राजनेता जो है बहुत सारे लोगों से मिलते हैं। अब हो सकता है उसमें से कोई आदमी या व्यक्ति जो है वो बाद में चल के किसी क्राइम में इन्वॉल्व हो जाए, तो उसके लिए क्या किसी एक राजनेता को दोषी ठहराना सही है?
हम्म
मेरे नहीं लगता कि खट्टर साहब जो हैं उन्होंने एल्विश के साथ तस्वीर ज़रूर खिंचवाई होगी या उसके साथ सम्मान ज़रूर किया होगा।
वो कार्यक्रम में गए थे, स्वागत सभा में गए थे।
क्या वो लगातार उस उनके साथ एल्विश के साथ इन्वॉल्व रहे? नहीं होगा।
ठीक बात है,
तो मुझे लगता है कि वो उस वक्त जो इम्पोर्टेंट चीज़ थी कि कोई व्यक्ति बिग बॉस जीत के आया, उसके साथ उन्होंने तस्वीर, उनके राज्य का है, उन्होंने तस्वीर खिंचवा ली, या इन्होंने ही कहा होगा कि मैं आपसे मिलना चाहता हूँ, जो भी हुआ हो। लेकिन ये जो मेनका गांधी ने जो सवाल उठाया वो वाइल्ड लाइफ एक्ट में अगर कोई सांप को रखता है और वो जो है उस वाइल्ड लाइफ एक्ट में प्रोहिबिटेड हैं तो नेचुरली उसके खिलाफ कार्रवाई हो सकती है।
ठीक बात है।
अब वो सांप कहीं और मिले, elvish यादव के पास मिले, elvish यादव उसमें कितना इन्वॉल्व है, ये तो अब जांच का विषय है।
जब जांच होगी तब पता चलेगा। मैं एक आपको एक इस खबर से आगे बढ़ते हुए एक आपको शिवराज सिंह चौहान का एक स्टेटमेंट जरूर सुनना चाहिए आज। मध्य प्रदेश में जो राजनीति होती है और कांग्रेस पार्टी में खास तर, खास तौर पर गुटबाजी की जो आरोप लगते हैं, और अभी पीछे जो सारा प्रकरण हुआ कपड़े फाड़ने वाला और जो बातें दिग्विजय सिंह ने और कमलनाथ ने एक दूसरे के लिए मंच पर कही, वो सब हमारे सामने है। शिवराज सिंह चौहान ने एक फिल्म की बात की आज, मेरे अपने। इस फिल्म के किरदार याद कीजिए कौन थे? मीना कुमारी, विनोद खन्ना और शत्रुघ्न सिन्हा। और ये आपको शायद फिल्म ना मालूम हो तो डायलॉग याद होगा, इसमें शत्रुघ्न सिन्हा डायलॉग कहते हैं कि आ, श्याम आए तो कह देना छेनू आया था। ये डायलॉग उसमें शत्रुघ्न सिन्हा बोलते हैं, बहुत पॉपुलर डायलॉग हुआ था। शिवराज सिंह चौहान की जुबानी सुनिए जरा।
और अब सफाई देनी पड़ रही है कि हम साथ साथ हैं। कांग्रेस के नेता तो जय बीरू की जोड़ी बता रहे हैं। अब ये जोड़ी जय बीरू की जोड़ी नहीं है। एक फिल्म आई थी मेरे अपने, जिसमें श्याम और छैनू की जोड़ी थी और दोनों अपने अपने मोहल्ले पे कब्जे के लिए लड़ते थे। मित्रों, ये बिखरी हुई कांग्रेस कभी प्रदेश का भला नहीं कर सकती।
तो मेरे अपने में शत्रुघ्न सिन्हा और विनोद खन्ना के जो है अपना अपना एक छोटा सा ग्रुप होता है, छोटा सा गैंग होता है और वो लड़ते हैं, एक जैसे दो गुटों की लड़ाई होती है, ऐसे ही वो दोनों थे उसमें। अब उनसे तुलना कर रहे हैं वो कमलनाथ की और दिग्विजय सिंह की। समीर जी,
बिल्कुल, और मुझे लग रहा है कि शिवराज सिंह चौहान को यह कहने का और तुलना करने का मौका तो कांग्रेस ने ही दिया है। जिस तरीके से दिग्विजय सिंह और कमलनाथ ने स्टेज पे एक दूसरे के खिलाफ कहा, कपड़े फाड़ने की बात की, प्रदेश में पिछले चार साल संगठन पर कब्जा करने की बात की, भले ही कमलनाथ प्रदेश के अध्यक्ष रहे हो, लेकिन पर्दे के पीछे जिस हिसाब से दिग्विजय सिंह संगठन को चलाना चाहते थे, मुख्यमंत्री जब कमलनाथ थे उस समय सरकार चलाना चाहते थे, तो प्रदेश में सर्वविदित है कि कमलनाथ और दिग्विजय सिंह कैसे अपना अपना अधिकार वर्चस्व करना चाहते हैं।
ठीक है,
तो मुझे लग रहा है उसका जिक्र शिवराज सिंह चौहान ने किया है और कांग्रेस ने जो पूरा प्रकरण हुआ था वह प्रदेश की जनता ने भी देखा और भारतीय जनता पार्टी भी चुनाव में भुनाने जा रही है।
देखिए इसके बारे में अपने कार्यक्रम के बारे में बता दूं, अब ये चुनाव की बात चल रही है तो शाम को पांच बजे से आप ओपिनियन पोल देखिएगा, मध्य प्रदेश की हम खासकर बात करने जा रहे हैं ओपिनियन पोल में। एक सीरीज में हमारा एक तीसरा ओपिनियन पोल होने जा रहा है। एमपी में ये जब शुरुआत हुई थी तब कांग्रेस पार्टी बहुत ऊपर चल रही थी, लेकिन हमारे दूसरे ओपिनियन पोल तक आते आते ये दिखाई दे रहा है कि बीजेपी कहीं ना कहीं अब इस रेस में आगे निकलती हुई दिखाई दी। तीसरे ओपिनियन पोल में क्या ये मैं अभी आपको नहीं बता सकता, लेकिन बहुत दिलचस्प लड़ाई है मध्य प्रदेश की। तो अब उसी में अब छैनू और श्याम की एंट्री है।
नहीं, ओपिनियन पोल में क्या आएगा ये तो शाम को आप जब टीवी पर देखेंगे, india tv पर, तब पता चलेगा। लेकिन शिवराज सिंह चौहान का कॉन्फिडेंस बहुत बढ़ा दिख रहा है। और आप अगर ध्यान से देखें तो जब पहली रैली नरेंद्र मोदी ने की थी, कब? कर्नाटक चुनाव के बाद, और नरेंद्र मोदी जब लौटे थे अमेरिका से, जब उन्होंने एक तरह से टेम्पो क्रिएट करने की कोशिश की थी, उसके बाद बीच में ऐसा लगा कि शिवराज सिंह चौहान थोड़ा सा डाउन है, लेकिन अब आप देखिए पूरे कॉन्फिडेंस के साथ लगातार हमला करते हुए, और वो जो दिग्विजय कमलनाथ एक यूनाइटेड फोर्स के तौर पर दिखते थे, कांग्रेस डिवाइडेड हाउस दिख रहा है।
जी। ठीक है, ओपिनियन पोल की बात जब आज शाम को होगा वो तो उस पर हम कल बात करेंगे या मंडे को बात करेंगे ज्यादा। लेकिन आपने देखी मेरे अपने,
मैंने देखी हुई है और ये मैं इसको थोड़ा सा पीछे से रिलेट करता हूँ। भाजपा के नेताओं में जो फिल्में हैं काफ़ी पॉपुलर रही हैं। अटल जी आडवाणी जी का तो एग्जाम्पल दिया जाता है फिल्मों देखने का, तो लगता है शिवराज सिंह चौहान जी को भी फिल्में बहुत पसंद हैं और उसी का उन्होंने संदर्भ लेते हुए कांग्रेस पे तंज कसा है। लेकिन जैसे कि जो कॉन्फिडेंस की बात हो रही थी, मुझे ये भी लगता है कि शिवराज सिंह चौहान का कॉन्फिडेंस शायद इसलिए भी बढ़ा हुआ है कि धीरे-धीरे उनको ये लगने लगा कि मेरी इंपॉर्टेंस जो है बीजेपी में अभी ख़त्म नहीं हुई है, क्योंकि जब शुरू में बहुत सारे नेताओं को मध्य प्रदेश में उतार दिया गया था, केंद्रीय नेताओं को, तो ऐसा लग रहा था जैसे कि शिवराज सिंह चौहान को साइडलाइन किया जा रहा है।
जी
लेकिन जैसे शिवराज सिंह चौहान जो है उनको ये लग रहा है कि उनकी इंपॉर्टेंस अभी भी बनी हुई है, वैसे ही वसुंधरा राजे सिंधिया का भी आजकल कॉन्फिडेंस काफ़ी बढ़ा हुआ है। राजस्थान में अगर आप देखेंगे उनको भी काफ़ी पार्टी की तरफ से पूछ हो रही है।
उनकी बहुत पूछ हो रही है।
तो ये लगता है मुझे कि पार्टी के भीतर शायद केंद्रीय नेतृत्व के भीतर ही इस तरह का कुछ चेंज हुआ है कि दोनों नेताओं को उनको आगे बढ़ाना चाहिए।
चलिए इस पर आगे बात होगी।
शिवराज को 10 रैली पर डे करने के लिए कहा गया है मध्य प्रदेश के अंदर।
शिवराज सिंह चौहान को मतलब वो अब पार्टी के हीरो बनकर के निकल रहे हैं, क्योंकि फिल्मों की बात हुई थी इसलिए मैंने हीरो शब्द इस्तेमाल किया।
बिल्कुल बिल्कुल, हाँ।
बहुत शुक्रिया राहुल जी, समीर जी, हर्षवर्धन जी आपका जुड़ने के लिए हमारे साथ।